हेलो दोस्तों दोस्तों यदि आपका फ़ोन भी हैंग कर रहा है दोस्तों, लैग करता है और आपके फ़ोन के अंदर किसी एप्लीकेशन को अगर आप ओपन करते हो तो दोस्तों वहाँ पर काफ़ी सारा टाइम लेता है, तब उस एप्लीकेशन को ओपन करता है। तो दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम को आप बिल्कुल सोल्व कर सकते हो। आपका किसी भी कंपनी का फ़ोन हो दोस्तों, आप क्या करते हो, अपने फ़ोन को चेंज करते रहते हो। दोस्तों अपने फ़ोन के अंदर ये सेटिंग अप्लाई नहीं करते। दोस्तों आज अप्लाई करो फिर देखना, चाहे कितना भी पुराना फ़ोन क्यों ना हो दोस्तों, आपका फ़ोन फास्ट हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा फास्ट काम करने लगेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की हैंगिंग प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए दो सेटिंग करनी है अपने फ़ोन के अंदर। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखना है सिस्टम, तो इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों इस पेज पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शन। दोस्तों ये दो सेटिंग करने के बाद आपको एक सेटिंग और करनी है जो बाद में बताऊंगा। वो सेटिंग करने के बाद आपका फ़ोन जो है बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। दोस्तों आप ये कहोगे काश इन सेटिंग का मुझको पहले पता होता। तो दोस्तों वहाँ से आप इस तरह के पेज पर आ जाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपने डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग में आ चुके हो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले दो सेटिंग करनी है जो आपके फ़ोन के जो प्रोसेसर है उसको बढ़ाएगी। दोस्तों आपका जो प्रोसेसर है उसको बूस्ट करेगी। तो दोस्तों उसके लिए आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे जाना है और नीचे चलते चले जाना है। और दोस्तों नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने हैं दोस्तों, जिनको आपको यहाँ से ऑन कर देना है। तो दोस्तों नीचे जाते जाते आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आ चुका है वो ऑप्शन don't keep activity. तो दोस्तों इस ऑप्शन को आपको अपने फ़ोन में ऊपर नीचे कहीं पर भी देख लेना है। दोस्तों यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। इस तरह से आपको पहली सेटिंग कर लेनी है और दोस्तों इससे भी आपके जो फ़ोन की हैंगिंग प्रॉब्लम है वो सोल्व होगी। तो दोस्तों पहली सेटिंग करने के बाद यहाँ पर आपके जो फ़ोन है जो थोड़ा फास्ट हो जाएगा। और दोस्तों अब दूसरी सेटिंग करने के बाद आपका फ़ोन और भी फास्ट हो जाएगा। तो दोस्तों दूसरी सेटिंग करने के लिए नीचे देख सकते हो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, तो दोस्तों इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर कहीं पर भी सेलेक्ट हो ऊपर नीचे, तो दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखना है नो बैकग्राउंड प्रोसेस, तो दोस्तों इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों क्या होगा, आपके फ़ोन के अंदर जो भी बैकग्राउंड में चलता है दोस्तों वो सभी बंद हो जाएगा और दोस्तों आपका फ़ोन है जो वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। दोस्तों हमने दो सेटिंग कर ली है जिनसे हमारे फ़ोन की जो हैंगिंग प्रॉब्लम है कुछ परसेंट सोल्व हो चुकी है। और दोस्तों अब हम अपने फ़ोन को बहुत ही ज़्यादा फास्ट जो काम करे ऐसा बनाने वाले हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको यहीं पर एक सेटिंग करनी है, स्क्रॉल डाउन करना है और थोड़ा थोड़ा नीचे चलना है, नीचे जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखना है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा विंडोज एनिमेशन स्केल। दोस्तों सबसे पहले आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है। और चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके बताना दोस्तों आपकी प्रॉब्लम ये सोल्व हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर ये तीन स्केल हैं, ट्रांजैक्शन एनिमेशन स्केल। तो दोस्तों इन स्केलों को यहाँ से क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। चलिए हम विंडो वाले पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों इनको यहाँ से ऑफ कर देना है।
अब नीचे वाला इसको भी ऑफ कर देना है और अब इससे नीचे तीसरे नंबर का इसको भी ऑफ कर देना है। अब दोस्तों आप अपने फ़ोन को चलाओगे तो ये कहोगे कितना फास्ट होगा। देख सकते हो आप अपने फ़ोन को चलाकर दोस्तों इस तरह से आप अपने फ़ोन की जो हैंगिंग प्रॉब्लम है उसको भी सोल्व कर सकते हो, अपने फ़ोन को फास्ट भी कर सकते हो। अगर दोस्तों इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब करना।